सद्गुरु, मैं लगातार अपने कुछ सीनियर साथी डॉक्टरों को लेकर परिशान रहता हूँ, जो बहुत ही अच्छे सर्जन हैं। सद्गुरु, दिल को ठी करने के कुछ ऐसे ओप्रेशन हैं जो बहुत कम लो कर पाते हैं, पूरी दुनिया में। मैं एक उधारन देता हूँ, मैं एक ऑप्रेशन करता हूँ जिसे पल्मनरी इंडार्ट टेरिक्टॉमी कहते हैं। इस बिमारी में खून के ठके पैर से फेपडों की धमनियों में जाकर सभी धमनियों को ब्लॉक कर देते हैं। 20-25 साल पहले इसका कोई लाज नहीं था। और जैसे ही पता चला कि आपको ये बिमारी साल भर के अंदर आपका मरना तैथा। आजकल ऐसे लोग जो 2-3 सालों में होम ऑक्सीजन पर हैं, वो उपरेशन के बाद स्काई डाइविंग या स्कूबा डाइविंग करने जा सकते हैं। उनका जीवन इतना बदल जाता है। मगर इस दुनिया में 50 से भी कम ऐसे सर्जन हैं, जो ये ऑपरेशन कर सकते हैं। इसी तरह मेरे कुछ सहीयोगी बहुत ही गिफ्टेट सर्जन्स हैं। उनकी उम्र 50 से जादा हो चुकी है। उनमें से कुछ लगातार रेटायर्मेंट की बात करते रहते हैं। खास्तावर पर एक सर्जन्स जो बहुत ही काबिल और गिफ्टेट सर्जन्स हैं, जो किसी भी डैमेजड वॉल्व को ठीक कर सकते हैं। वो अववाहित हैं, उनकी कोई दूसरी जमेदारी नहीं हैं। वो हर दूसरे दिन बनारस या कहीं और जाने की या रेटायर होने की बात करते रहते हैं। मैं उनसे कहता रहता हूं कि भगवान ने उन्हें रेटायर होने या ध्यान करने के लिए नहीं बनाया, उन्हें इन बिमारियों को ठीक करते रहना होगा। तो गुरुजी वो हर छे महिने में मुझे एक स्टेंशन देते रहते हैं छे महिने बीते बीते उनका वही अलाब शुरू हो जाता है वो रेटायर्मेंट की बात करने लगते हैं और अस्पताल में हर कोई निराश हो जाता है तो इस तरह के लोगों से हम कैसे निप्टें आप उन्हें छुटी पर एक साल के लिए मेरे पास भेज़ दीजिए क्योंकि किसी को रेटायर्मेंट की जरूरत इसलिए महसूस होती है क्योंकि उसके काम में नीरसता आने लगती है वो कुछ भी हो किसी और को लगता है कि ये बहुत बड़ा काम है लेकिन आपके अनुभव में ये कही न कही नीरस हो गया है या ठहराव आ गया है ठहराव एक ऐसी चीज़ है जिसे इनसान के बुद्धि और शरीर स्विकार नहीं करते ज्यादा तर बीमारियां ठहराव के कारण होती है जीवन का ठहराव हो सकता है कि उन्हें प्रमोशन मिल रहा हो वो ज्यादा पैसे कमा रहे हो ये सब हो सकता है मगर अनुभव के स्थर पर एक ठहराव है जो मुख्य वज़य हो सकती है उन कई जटिल बीमारियों की जिसे लोग अपने शरीर में पैदा करते है जैसे जैसे बीमारियां जटिल होती जाती है आप और भी ज्यादा talented surgeons बनाने की कोशिश करते है हम समस्याओं को पैदा कर रहे है फिर उनका हल ढूडने की कोशिश कर रहे है जो लोग समस्याओं में पढ़ चुके है उन्हें समाधान की जरूरत है लेकिन लोगों को ये सिखाना बहुत जरूरी है कि वो कैसे इन समस्याओं को पैदा ना करें वरना आपको 50 की बजाए 5000 expert surgeons पैदा करने होंगे जो इन लोगों का खयाल रख सकें जो खुद ही बीमारियां पैदा कर रहे है मैं तो कहूंगा कि जिस surgeon के पास एक खास योगिता है और जिसने जीवन भर काम किया है अगर वो अपनी खुद की प्रकृती की खोज करना चाहता है तो ये सबसे अच्छी बात होगी क्योंकि इस इनसान में जिम्मेदारी की कमी नहीं है या योगिता की अगर योगिता और जिम्मेदारी है तो आपको उनसे रोज रोज वही काम करवा कर उस संभावना को नश्ट नहीं करना चाहिए ये महतुपून है कि वो अपनी खुद की प्रकृती को खोजें जो क्यों है पता नहीं कि वो क्या खोज लेंगे आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि वो क्या पा सकते है मेरे ख्याल से थोड़े दिनों की छुटी अच्छी होगी वो कुछ ऐसा भी कर सकते है जिसके आपने कलपना भी न की हो मैं आपका संदेश उन तक पहुँचा दूँगा सद्गुरू मुझे यकीन है कि वो एक कारिक्रम देख रहे है